आपना देर शकोल के अमारा बिनोम्रो स्रद्ध्या प्रणाम ओ भालो भाश्या आज भी यहाँ इतनी बड़ी संख्या में आप सब हमें आसिरवाद देने आये हैं माता ये बहने भी बहुत बड़ी संख्या में आयी है इस समय तो घर में माता हो बहनों को बहुत काम रहता है खाना पकाना घर के काम करना ये सब छोड़के इतनी बड़ी तादाद में आप आये हैं ऐसा लग रहा है ये मेरा परिवार आज मुझे उनके दर्शन करने का आउसर मिला है साथियों मुझे देश ने इतना आशिरवाद दिया है आप सबने मुझे इतना आशिरवाद दिया है शायद कोई इंसान अपने जीवन में ऐसी कलपना तक नहीं कर सकता है कि इश्वर रुपी जनता जनारधन इतने आशिरवाद बरसाएं और लगातार बरसाएं और सालों साल ये आशिरवाद बढ़ता ही जाए बढ़ता ही जाए बढ़ता ही जाए जीवन में इससे बड़ा संतोस क्या होता है मेरे प्यारे देश वासियों आप भी जानते हैं अगर पद की लालसा हो प्रतिष्टा की लालसा हो पीम पत की लालसा हो तो एक बार इंसान पीम के शपत ले ले फिर उसके जीवन में वो उचाई तो प्राप्त हो ही जाती है इतिहास में नाम दर्द हो ही जाता है तो फिर लोगों को लगता है कि मोदी जी दो दो बार MP रहे PM रहे दुनिया में इतना नाम हो गया अरे कभी तो आराम करो लेकिन मेरे देश वासियो मैं मौज करने के लिए पैदा नहीं हुआ मैं खुद के लिए जीना नहीं चाहता हूँ मैं तो आप सबकी चरण रज माथे पर चड़ा कर आपकी सेवा का संकल्प लेकर ये महान भारत माता के 140 करोर देश वासियों की सेवा करने के लिए निकला हूँ कर दो आपकी सेवा करने के लिए जापकी सेवा करने के लिए नहीं चाहता हूँ